नमस्कार, LEARNING MANTRA के अभ्यास सीरीज में आपका स्वागत है। इस अभ्यास सीरीज में हमने 5000 सवालों के अभ्यास का लक्ष्य बनाया है ताकि रिपीट होने वाले सवाल आपके गलत न होने पाए। इस अभ्यास सीरीज में प्रवेश प्रक्रिया जारी है। इसमें आपको मिलेगा प्रतिदिन 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना अभ्यास सीरीज। भूगोल अभ्यास सीरीज में सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें उससे पहले हम आपको बता दें कि यहाँ पर आपको सवाल और उसके सही जवाब बताए जाएंगे, लेकिन अगर आपको किसी सवाल में ज़रा सा भी डाउट होता है तो उस सवाल का क्रमांक हमको कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि हम उसको वेरीफाई करके आपको अवगत करा सकें। आज का हमारा पहला सवाल है, तारों के कारण घटित आकाशीय परिघटना कौन सी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी, कृष्ण छिद्र। क्वेश्चन नंबर दो में है, विश्व का सबसे बड़ा ऊन उत्पादक देश निम्नलिखित में से कौन सा है? फिलहाल इसका सही आंसर आप लगा सकते हैं सी को, लेकिन ऐसे सवालों को सही करने के लिए आपको जो करंट डाटा होते हैं उनको ज़रूर एक बार आपकी परीक्षा से पूर्व देखने की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि डाटा से संबंधित आपकी परीक्षाओं में तीन से चार सवाल तक पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में है, निम्नलिखित में से कौन सी जलधारा यूरोप का गर्म कंबल के उपनाम से जानी जाती है? तो इसमें सही जवाब हो जाएगा आपका D, Gulf Stream. Question number चार में है, गेहूं की खेती निम्नलिखित में से किस मृदा से संबंधित है? इसका मतलब है कि गेहूं की खेती के लिए कौन सी मृदा सबसे ज़्यादा आदर्श मानी जाती है? तो उसका सही जवाब होगा ए, चरनोजम प्रकार की मृदा। क्वेश्चन नंबर पाँच में है, प्रगामी तरंग सिद्धांत निम्नलिखित में से किसकी उत्पत्ति की व्याख्या करता है? तो प्रगामी तरंग सिद्धांत ज्वार भाटा की व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर छह में है, वह कौन सी तिथियां हैं जब दोनों गोलार्धों के दिन और रात बराबर होते हैं? यानी आपसे विषुव की स्थिति के बारे में पूछा जा रहा है। इसका सही जवाब होगा 21 मार्च और 23 सितंबर, विकल्प संख्या बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर सात में है, निम्नलिखित में से कौन सी जलसंधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर स्थित है? तो इसमें आपको देखना है कि वह कौन सी जलसंधि है जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर होती है, तो सही जवाब होगा बेरिंग जलसंधि। क्वेश्चन नंबर आठ में है, मेसाम्बी रेंज किससे संबंधित है? यानी मेसाम्बी रेंज में किस प्रकार के खनिज का उत्खनन किया जाता है? तो सही जवाब होगा लौह अयस्क, विकल्प संख्या ए।
क्वेश्चन नंबर नौ में है, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर स्थित ग्रेट बैरियर रीफ निम्नलिखित में से किस प्रवाल भित्ति का उदाहरण है? आप जानते हैं कि प्रवाल भित्तियों के अलग-अलग उसके आकार होते हैं और उसी के आधार पर प्रवालों के अलग-अलग प्रकार भी होते हैं। तो इस तरह से आपका सही जवाब होगा अवरोधक प्रवाल भित्ति, विकल्प संख्या बी। क्वेश्चन नंबर दस, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में कौन कार्स्ट स्थलाकृति के अंतर्गत नहीं आता है? तो कार्स्ट स्थलाकृतियों के अंतर्गत कैटल हॉल नहीं आता है, विकल्प इसमें आपका डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 11 में है, विश्व में कार्यशील लोगों की सर्वाधिक संख्या किस देश में पाई जाती है? तो इसका सही जवाब है ए, चाइना में। क्वेश्चन नंबर 12 में है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? यहाँ पर आपको पठार और उसकी अवस्थिति दिया गया है, तो इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है, सही वाला आपको बताना है। तो संयुक्त राज्य अमेरिका में कोलोराडो का पठार पाया जाता है, विकल्प आपका ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह में है, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीपीय सागर का उदाहरण प्रस्तुत नहीं करता है? तो इसका सही जवाब होगा अरब सागर, विकल्प आपका बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह में है, निकल का उत्पादन सर्वाधिक होता है। तो इसके जवाब के लिए भी मुझे लगता है कि जो करंट डाटा है उससे आप इसको मैच करवा लें, आपको बेहतर आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में है, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर है? अभी ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में आपने ऊपर के सवालों में पढ़ा भी था, तो इसका सही जवाब होगा डी, ऑस्ट्रेलिया तट के निकट। क्वेश्चन नंबर 16 में है, कपास का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन सा है? ये भी आपको करंट डाटा से मैच करवाना है। फिलहाल के लिए इसका आंसर आप संयुक्त राज्य अमेरिका है। क्वेश्चन नंबर 17 में है, अर्ध दैनिक ज्वार भाटा प्रायः कितने समय के बाद आता है? तो ये 12 घंटे 26 मिनट के बाद आता है। क्वेश्चन नंबर 18 में है, निम्नांकित में से जो आर्द्रतम देश है वह कौन सा है? तो आर्द्रतम देश यहाँ पर आपको बताना है, विकल्प आपका बी सही होगा, गिनी। गिनी जो है वो आर्द्रतम देश माना जाता है। मास्किटो समुद्र तट निम्नलिखित में से कहाँ पर है? तो मास्किटो समुद्र तट जो है वो पाया जाता है निकारागुआ में, विकल्प इसमें डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में है, निम्नलिखित युग्मों में कौन सी एक सही सुमेलित है? तो यहाँ पर आपको वनस्पतियों के प्रकार दिए गए हैं और उसमें उसके उदाहरण दिए गए हैं, तो इसमें आपको सही सुमेल बताना है। तो इसमें सेल्वा महोगनी के साथ सही सुमेल रखता है।
क्वेश्चन नंबर 21 में है, निम्नलिखित में से कौन घास के मैदान नहीं है? तो घास के मैदान भी आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो इसमें से सेलवास, स्टेपी, लानोज और डाउन्स यहाँ पर देखें तो लगभग लगभग सभी हैं। सेलवास यहाँ पर आंसर आप लगा सकते हैं, विकल्प ए। क्वेश्चन नंबर 22 में है, विश्व की सबसे चौड़ी जलसंधि निम्नलिखित में से कौन सी है? तो सबसे चौड़ी जलसंधि जो है वो है यहाँ पर डेविस जलसंधि, विकल्प आपका ए सही होगा, यूरोप में ये पाई जाती है। निम्नलिखित में से कहाँ भूमध्य सागरीय जलवायु नहीं मिलती है? भूमध्य प्रकार की जलवायु जो है वो बोलीविया में नहीं पाई जाती है। विश्व के मानचित्र का एक बार आप अवलोकन करेंगे तो आप इससे निश्चित हो जाएंगे कि भूमध्य सागरीय जलवायु कहाँ पाई जाती है और कहाँ पर नहीं पाई जाती। यहाँ पर मेरा एक आपको सुझाव भी है कि चाहे वो भारत का मैप हो, चाहे वो विश्व का मैप हो, या फिर कह लें कि कुछ अलग-अलग महाद्वीपों के मानचित्र की हम लोग बात करें तो इन सभी के मानचित्र आपके माइंड में सेट होना चाहिए। खास करके जो यहाँ से गुजरने वाली काल्पनिक रेखाएं हैं, चाहे वो कर्क रेखा हो, मकर रेखा हो, विषुवत रेखा हो, इन सभी का आपके माइंड में एक पिक्चर जरूर बनना चाहिए ताकि ऐसे सवालों को आप सही कर सकें। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 में है, निम्नलिखित में से कौन सा महासागर उत्तरी अमेरिका को स्पर्श नहीं करता है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा सी, हिंद महासागर। क्वेश्चन नंबर 25 में है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आपको गलत सुमेल वाला आंसर बताना है, तो सही जवाब हो जाएगा D, Krakatau Malaysia. Question number 26, समुद्र की गर्म धाराएं किस तरफ जाती हैं? तो समुद्र की जो गर्म धाराएं हैं वो जाती हैं ध्रुवों की तरफ, जो कि गर्म क्षेत्रों से जाती हैं, तो इसलिए इनका नेचर गर्म होता है। क्वेश्चन नंबर 27 में है, क्वींसलैंड निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो क्वींसलैंड जो है वो ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, विकल्प आपका बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 28 में थोड़ा सा आपको विचार करने की आवश्यकता है। यहाँ पर निम्नलिखित भूवैज्ञानिक परिघटनाओं पर आपको विचार करना है। प्लेटों की गतिशीलता, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन, अभ्यांतरिक गैसों की मात्रा में वृद्धि, प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत, परमाणु बमों का परीक्षण और विस्फोट। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा वो कारण है जो भूकंप लाने के लिए उत्तरदायी हो सकता है। तो इसमें से 1, 2, 3, 4 और 5 यानी कि सभी कथन इसमें आपके सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 29 में है, मैंगनीज का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। तो इसका भी आंसर मैं आपको यहाँ नहीं बताऊंगा, इसको आप करंट से मैच करवा लेंगे।
क्वेश्चन नंबर थर्टी में है, निम्नलिखित में से कौन सी तीन गर्म धाराएँ हैं? तो यहाँ पर आपको जो गर्म जलधाराओं का समूह दिया गया है, विकल्प को आप देखें तो सिर्फ एक जलधारा को अगर आप समझ जाएँ तो आपको समझ में आने लगेगा कि कौन सा इसका आंसर सही हो सकता है। विकल्प आपका इसमें डी सही होगा, गल्फ स्ट्रीम जलधारा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो इसमें कौन सा युग्म सुमेलित है? इसका सही जवाब होगा बी, उगते सूर्य का देश जापान। हालाँकि ऐसे सवाल अब आपकी परीक्षाओं में कम पूछे जाते हैं, लेकिन टीजीटी में आपसे ये इस तरह का सवाल भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में है, बेरिंग जल डमरू मध्य किन स्थल भागों को अलग करता है? तो बेरिंग जल संधि जो है वो किन को अलग करता है? तो ये अलग करता है एशिया और उत्तरी अमेरिका को। विकल्प आपका डी सही होगा, लेकिन इसको सही जवाब लगाने से पहले आप एक बार मैप का अवलोकन कर लें, मैप की तरफ एक बार देखें ज़रूर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में है, लैप्स निम्नलिखित में से कहाँ निवास करते हैं? तो लैप्स जो है वो निवास करते हैं स्कैंडिनेवियन क्षेत्र में, जो कि आप देखते हैं नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड का एरिया होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में है, सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप कौन सा है? ये छोटा सा सवाल है, कई बार आपसे पूछा गया है। सही जवाब आपका होगा अफ्रीका। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में है, पॉइंट बेरो निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो पॉइंट बेरो जो है वो संबंधित है पेट्रोलियम से। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में है, क्या प्रवाल, प्रवाल क्या है, प्रवाल को क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। तो इसका सही जवाब होगा एक प्रकार का समुद्री जीव होता है प्रवाल। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में है, विश्व मानचित्र में एक ही समदिक्पाती रेखा पर स्थित दो स्थानों पर समान होता है, क्या होता है यहाँ पर समान? तो इसका सही जवाब हो जाएगा चुंबकीय विचलन। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में है, दो यहाँ पर सूचियाँ दी गई हैं, एक तरफ आपको जनजातियाँ हैं, दूसरी तरफ उनके निवास स्थान दिए गए हैं, दोनों को मैच करवाना है। तो इसको आप ध्यान से देख लें, सही जवाब आपका हो जाएगा ए वन टू थ्री फोर, इसका सही सुमेल होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में है, सापेक्षिक आर्द्रता को निम्नलिखित में से किस ग्राफ पर दिखाया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा क्लाइमोग्राफ पर दिखाया जाता है, विकल्प संख्या बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में है, पानी के समानांतर पर्वत श्रृंखलाओं के डूबने से जो समुद्र तट बनता है उसको क्या कहा जाता है? तो सही जवाब होगा डालमेशियन, विकल्प ए सही होगा।
क्वेश्चन नंबर 41 में है आइनो निम्नलिखित में से किस देश के मूल निवासी हैं? ये एक प्रकार की जनजाति होती है जो कि जापान के क्षेत्रों में निवास करती है। क्वेश्चन नंबर 42 में है निम्नलिखित में से कौन सा महासागर एक ओर एशिया को स्पर्श करता है और दूसरी ओर अमेरिका को स्पर्श करता है? मैं बार-बार आपसे कह रहा हूं कि जितना ज़्यादा हो सके उतना मैप को अपने माइंड में ज़रूर सेट करें, क्योंकि ऐसे में बहुत सारे सवाल आप सही कर सकते हैं। फिलहाल इस सवाल का सही जवाब होगा बी, प्रशांत महासागर। क्वेश्चन नंबर 43 में है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? यहाँ पर आपको मलेशिया सकाई या इस तरह से आप देख सकते हैं कि जनजाति और उसके निवास क्षेत्र को ही आपको यहाँ पर भी मैच करवाना है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा मलेशिया सकाई। क्वेश्चन नंबर 44 में है ग्रिफिथ टेलर के अनुसार मानव उद्गम क्षेत्र पाया जाता है कहाँ पर? ग्रिफिथ ने कहा था कि मानव क्षेत्र कहाँ पर पाया जाएगा, तो वो मध्य एशिया में पाया जाएगा ग्रिफिथ के अनुसार। क्वेश्चन नंबर 45 में है निम्नलिखित में से कौन सा नगर दक्षिणतम नगर के नाम से जाना जाता है? तो पुंतास एरिनाज होता है, विकल्प इसमें आपका ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 46 में है महासागरों में उठने वाले ज्वार भाटों का कारण क्या होता है? तो महासागरों में जो ज्वार भाटे उठते हैं उसके लिए प्रमुख रूप से चंद्रमा प्रभावी होता है, लेकिन इसके अलावा सूर्य भी उसमें प्रभावी भूमिका निभाता है। क्वेश्चन नंबर 47 में है टैगा वन क्षेत्रों में पाई जाने वाली मिट्टी किस प्रकार की होती है? तो लेटेराइट प्रकार की मृदा वहां पर पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 48 में है यहाँ पर आपको एक मानचित्र दिया गया है। मानचित्र में यहाँ कहा गया है कि कुछ मध्य एशियाई गणराज्यों की राजधानियों असबाक, बिश्केक, दुशांबे और ताशकंद को क्रमशः चिन्हित किया गया है। यहाँ पर आपको ध्यान से मैप को देखिए और आपको सही सही अंदाज़ा लगाना है कि वो जगह कहाँ कहाँ पर मानचित्र पर होंगे। तो इस तरह से इसका सही जवाब होगा 4132। क्वेश्चन नंबर 49 में है सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही होगा? तो ये बहुत आसान सा सवाल है, इसको आप लगा सकते हैं। आंसर इसमें आपका हो जाएगा ए, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। क्वेश्चन नंबर 50 में है निम्नलिखित को सुमेलित करिए। यहाँ पर आपको नगर दिया है और एक तरफ नदी दिया है। कहने का मतलब है कि कौन सा नगर किस नदी के किनारे है, ये आपसे मैच करवाने के लिए कहा जा रहा है। तो इसमें आप ध्यान से देखें और इसको मैच करवाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसका सही जवाब जो है वो होगा ए 1 2 3 4। तो ये था ये 50 महत्वपूर्ण सवाल जो कि आपकी परीक्षाओं के लिए उपयोगी हो सकते हैं। अगले वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।